हंड्रेड डेज ऑफ कोड में सबका टेम्पो बहुत ज्यादा हाई चल रहा है और आज का टॉपिक है स्ट्रिंग Slicing कैसे की जाती है। याद है हम लोगों ने स्ट्रिंग के बारे में पढ़ा था, हमने देखा था ये कितना बढ़िया डेटा टाइप है, कितना यूजफुल डेटा टाइप है। आप लोग कोई सा भी प्रोजेक्ट बना लो, स्ट्रिंग को इन सम वे और दी अदर यूज करते हुए दिख ही जाओगे। आज स्ट्रिंग Slicing के बारे में आपको बताऊंगा और बताऊंगा स्ट्रिंग के बारे में कुछ और रोचक चीजें जो कि आप लोग को स्ट्रिंग के साथ खेलना और आसान बना देगी। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में यार एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सो आज हम लोग दोबारा से देखने वाले हैं अपने पुराने टॉपिक को जो कि स्ट्रिंग्स था। तो सबसे पहले तो मैं ये Repl खोल लूँगा अपनी स्ट्रिंग्स में और आज देखने वाले हैं हम लोग कि किस तरह से Slicing की जाती है स्ट्रिंग की। मान लो एक स्ट्रिंग है हमारे पास हैरी नाम से, ठीक है, और H A R R Y पांच कैरेक्टर से मिलकर ये बनी है, ठीक है। आप मान लो एक्सेस करना चाहते हो आर से लेके वाई तक, ठीक है, या फिर अगर ये एग्जांपल आपको अच्छा नहीं लगा, मान लो मैंने आपको एक स्ट्रिंग दी जिसमें पांच नाम हैं, ठीक है। मैं जल्दी से अपनी Repl में आता हूँ और आप लोग को समझाता हूँ मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। मान लो मेरे पास एक नेम है, मैं यहाँ पर आप लोगों को H A R R Y S H U B H A M, in fact इसको नेम्स कर देता हूँ, कॉमा सेपरेटेड नेम्स है मान लो मेरे पास। मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ हैरी चाहिए, तो मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ, प्रिंट नेम्स, और इसके बाद मैं चाहता हूँ कि पांच कैरेक्टर्स ले लूँ शुरू के, शुरुआती पांच कैरेक्टर्स। कैसे लूँगा मैं? सबसे पहले तो स्टार्टिंग वाली इंडेक्स स्पेसिफाई करूँगा, ठीक है, और इसके बाद मैं एंडिंग वाली इंडेक्स स्पेसिफाई करूँगा। मैं कहूँगा कि यार मुझे स्टार्टिंग वाली इंडेक्स, यानी कि, अ, इंडेक्स जो है ज़ीरो से स्टार्ट होती है। बाय द वे, कभी भी अपनी लाइफ में हम किसी चीज़ को गिनते हैं तो वन से स्टार्ट करते हैं, हाथों की उंगलियों को गिनते हैं तो एक दो तीन चार पाँच ऐसे स्टार्ट करते हैं। कुछ भी करते हैं गिनती वाला एक से स्टार्ट होता है। प्रोग्रामिंग के अंदर कुछ भी करोगे गिनती वाला ज़ीरो से स्टार्ट करना, एक से नहीं, क्योंकि most of the programming languages में ज़ीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। ये बात हो गई है क्लियर अभी यहाँ पर। अब मैंने क्या किया, ज़ीरो से गिनती स्टार्ट करी और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा छः, ठीक है। अब आपको छः क्यों लिखा, शुरू के पाँच कैरेक्टर्स चाहिए तो छः क्यों लिखा, पाँच लिख दूंगा, ठीक है, तो मुझे पाँच कैरेक्टर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो ज़ीरो से लेके चार तक मिलेगी मुझे। देखो यहाँ पर अगर आप होवर करके जाते हो ना, इस तरह से होवर करते हो तो यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर ये Replit काफ़ी कुछ बताता है, बट अभी इन सब चीज़ों को छोड़ के मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये किस तरह से काम करता है। ये ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक, एन की वैल्यू यहाँ पर फाइव है, वो आप लोग को इंडेक्सेस प्रिंट करके देता है। जैसे कि इसने ज़ीरो को किया, वन को किया, टू को किया, थ्री को किया, फोर को किया, फाइव को नहीं किया। ये बात याद रखने वाली है, ठीक है। अब यार मैंने आप लोगों के लिए इतना मज़ेदार ये ट्यूटोरियल लिखा है, आप देखो यहाँ पर length of a string, we can find the length of a string using len function. इस सबसे भी पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि अगर आपको लेंथ किसी भी स्ट्रिंग की निकालनी है, जैसे कि नेम्स नाम की हमारी ये स्ट्रिंग है, इसकी मुझे लेंथ चाहिए, तो मैं लेन फंक्शन का इस्तेमाल करूंगा और उसके अंदर स्ट्रिंग डाल दूंगा। तेरह आ गया, आप गिन के देख लो, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह और एक तेरह, ठीक है, थर्टीन थर्टीन कैरेक्टर्स यहाँ पर आ गए, ठीक है। तो ये जो है इस तरह से आप लोग जो है लेंथ निकाल सकते हो। मैंने एक एग्जांपल यहाँ पर दिया है, इसको भी हम लोग ट्राई आउट कर सकते हैं। Mango is a five character word, five letter word, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच लेटर्स है मैंगो में, तो यहाँ पर mango is a five letter word, ठीक है। ये इस तरह से आ गया। अब स्ट्रिंग बेसिकली एक एरे की तरह होती है, सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स होती है, ये हमने पिछले वीडियो में देखा ही था, ठीक है। हम कोई भी एलिमेंट जो है इसका एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो, मैं आपको Slicing समझाता हूँ, आप इसको छोड़ो अभी और मेरी बात सुनो। मेरे पास fruit is equal to mango है, मैंने यहाँ पर प्रिंट करा लेन वन को, ठीक है, या फिर मैंगो लेन को, मैं कुछ भी रख सकता हूँ यार नाम इसका, ठीक है, कुछ भी रख सकता हूँ। मैंने मैंगो लेन रख दिया तो मुझे यहाँ पर पाँच प्रिंट होकर मिल जाएगा। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि शुरुआती दो कैरेक्टर्स मुझे मिले फ्रूट के, तो मैं लिखूंगा फ्रूट और उसके बाद मैं लिखूंगा प्रिंट फ्रूट और ये स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन लगाऊंगा। मेक श्योर कि आप पैरेंथेसिस यूज़ ना करें, फंक्शंस के लिए हम लोग पैरेंथेसिस यूज़ करते हैं, लेकिन Slicing के लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट्स आपकी कीबोर्ड पर होते हैं, पी के राइट साइड पर होते हैं, ठीक है, आप देख लेना अपने कीबोर्ड में। और ज़ीरो से लेकर मान लो मैं फोर तक लिखता हूँ यहाँ पर, तो मुझे शुरुआती चार कैरेक्टर्स मिल जाएंगे। मैं बेसिकली ये कह रहा हूँ इस लाइन से कि भाई जीरोथ इंडेक्स दे दो, फर्स्ट इंडेक्स दे दो, सेकंड इंडेक्स दे दो, थर्ड इंडेक्स दे दो, आपको चौथी इंडेक्स नहीं दिखेगी, ठीक है, चौथी इंडेक्स आपको नहीं दिखेगी, सिर्फ जीरो से लेकर थ्री तक दिखेंगे, जीरो वन टू और थ्री, ये चार कैरेक्टर्स मैं रन करके दिखाऊंगा आपको। एम ए एन जी जो है इसका आउटपुट होगा। क्या होगा अगर मैं इस ज़ीरो को ना लगाऊं तो? मैं इस ज़ीरो को स्किप कर सकता हूँ। अगर मैं ये ज़ीरो ना लगाऊं तो Python क्या करेगा कि यहाँ पर ऑटोमेटिकली ज़ीरो लगा लेगा अगर मैं इसको स्किप कर देता हूँ तो। ये Python की बहुत अच्छी खासियत है। अब क्या होगा अगर मुझे वन से लेकर स्टार्ट करना है, यानी इंडेक्स वन से लेकर मुझे चाहिए, तो मैं वन से लेकर फोर लिखूंगा तो मुझे ए एन और जी मिलेगा। आप देखो यहाँ पर ए एन और जी मिला। लेकिन अगर मैं सिर्फ कुछ इस तरह से लिख देता हूँ कि यार इंडेक्स और यहाँ पर कोलन और फोर, तो ये यहाँ पर ऑटोमेटिकली Python इतना समझदार है कि ज़ीरो लगा लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ज़ीरो लगा लेगा और आपको मैंग मिलेगा दोबारा से। अगर मैं यहाँ पर फोर हटा दूँ तो Python क्या करेगा, यहाँ पर इसकी लेंथ लगा देगा, लेन ऑफ फ्रूट लगा देगा, ठीक है। क्या है len of fruit? Len of fruit पाँच है तो पाँच लगा देगा। तो देखो यहाँ पर अगर मैं पाँच नहीं लगाऊँ तो भी मुझे मैंगो मिल रहा है, और अगर पाँच लगा भी दूंगा ना तब भी मुझे मैंगो मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से Slicing जो है वो काम करती है। अब Slicing के बारे में एक बात और बताना चाहता हूँ आपको, नेगेटिव Slicing, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर माइनस वन कर दूँ, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ दोबारा से, क्योंकि मैं कुछ नहीं भी लिखूंगा वहाँ पर तो ज़ीरो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और मैं अगर यहाँ पर माइनस थ्री लिखता हूँ तो क्या होगा, ठीक है, आप आउटपुट देखो क्या होगा और मैं आपको बताऊंगा कि आउटपुट क्यों आया। एम ए आउटपुट है। अब ये एम ए आउटपुट क्यों आया, देखो इसको किस तरह से Python इंटरप्रेट करता है समझते हैं। जो माइनस थ्री है ना, यहाँ पर लेन ऑफ फ्रूट ये लगा लेता है Python इंटरप्रेटर अपने आप, ठीक है। लेंथ ऑफ फ्रूट कितनी है? लेंथ ऑफ फ्रूट पाँच है, ठीक है, हमने देखा था अभी पाँच है यहाँ पर, ठीक है। लेंथ ऑफ फ्रूट पाँच है और पाँच माइनस तीन होता है दो, तो ज़ीरो से दो मतलब ज़ीरो एम और फिर एक यानी कि ए, ठीक है, ज़ीरो इंडेक्स पर एम है, फर्स्ट इंडेक्स पर ए है, तो एम ए प्रिंट हो जा रहा है, इसका भी एम ए प्रिंट होगा, ठीक है। मैं जस्ट आप लोग की क्लैरिटी के लिए बता दूं कि अगर मैं ये लिखूं या ये लिखूं, बात वही पढ़ने वाली है, ठीक है, एम ए ही प्रिंट होगा क्योंकि Python automatically len of fruit यहाँ पर लगा लेता है। What about negative slicing here? अगर मैं यहाँ पर माइनस वन कर दूँ तब क्या प्रिंट होगा? एक मिनट, मैं इसको ज़रा एक नई लाइन में लिखता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। अगर मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखता हूँ तो ये और ये इक्विवेलेंट है क्योंकि Python ऑटोमेटिकली यहाँ पर नेगेटिव Slicing के लिए लेन ऑफ फ्रूट लगा लेता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं माइनस वन कर दूँ तब क्या होगा? तब आप लोग देखो कि यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ ताकि आप लोग को पता चले कि एग्जैक्टली क्या प्रिंट हो रहा है। तो मैंने अगर इसको कुछ इस तरह से कर दिया, यहाँ पर माइनस वन कर दिया, तो देखो पाँच प्रिंट हुआ और यहाँ कुछ प्रिंट नहीं हुआ। अब इसको समझते हैं कि ये क्या है, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा len of fruit minus three और यहाँ पर लिखा, यहाँ पर सिर्फ माइनस वन लिख दिया, ठीक है। तो क्या होगा कि Python इंटरप्रेटर ऑटोमेटिकली यहाँ पर लेन ऑफ फ्रूट लगाएगा, ठीक है। तो Python इंटरप्रेटर इसको कुछ इस तरह से इंटरप्रेट करेगा। Python इंटरप्रेटर कहेगा लेन ऑफ फ्रूट तो पाँच है, तो फाइव माइनस वन फोर है और फाइव माइनस थ्री टू है, तो फोर से लेकर टू तक का कोई सेंस ही नहीं बनता है, ठीक है। हाउएवर अगर मैं इसको उल्टा कर दूं, यानी कि यहाँ माइनस थ्री कर दूं और यहाँ पर माइनस वन कर दूं, तब क्या होगा? और मुझे लेन ऑफ रूट लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। वो तो जस्ट मैं आपको बता रहा था कि Python automatically len of root लगा लेता है। मैं इसको अगर रन करूँ तो आप लोग यहाँ पर देखोगे कि एन जी आ रहा है। ये एन जी कैसे आया, इसको डिकोड करते हैं, ठीक है। सबसे पहले Python यहाँ पर इसको len of root minus three कर देगा, जो कि फाइव माइनस थ्री टू होगा, तो यहाँ पर टू हो जाएगा और यहाँ पर फोर हो जाएगा। तो सेकेंड इंडेक्स से स्टार्ट करेगा और थर्ड तक जाएगा। याद है कि यहाँ से स्टार्ट करता है Python और ये माइनस वन तक जाता है, तो ज़ीरो वन टू यानी कि एन आ जाएगा, फिर थ्री भी आ जाएगा यानी कि जी आ जाएगा, तो एन जी और फोर्थ वाला जो इंडेक्स होता है वो इग्नोर होता है। मैंने आपको बताया था including this but not including this, ठीक है। और मैं ये बात लिखना चाहूँगा, ठीक है, मैं ये बात लिखना चाहूँगा कि including zero but not four. In fact यही बात मैं यहाँ पर भी लिखूंगा ताकि कहीं आप ये ना समझ लो कि यार ये ज़ीरो है तो कहीं कोई स्पेशल केस वेस तो नहीं है। अरे नहीं यार, ज़ीरो का कोई स्पेशल केस नहीं है, जिसमें आपको यहाँ पर पेस्ट करके वन के लिए भी सेम चीज़ होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ज़ीरो से फोर किया तो including zero but not four, including one but not four, यानी कि वन से लेकर थ्री तक। और ये इंडेक्स है, ठीक है, यानी कि ज़ीरो से गिनती स्टार्ट करने वाला नंबर है। अगर आप ज़ीरो से गिनती स्टार्ट करोगे यानी कि ज़ीरो की जगह पर एम, वन की जगह पर ए, टू की जगह पर एन, थ्री की जगह पर जी और फोर की जगह पर ओ, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रिंग Slicing की जा सकती है। सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए हुए हैं। अब बहुत सारे लोग नेगेटिव Slicing को अलग तरीके से समझाते हैं, वो कहते हैं उल्टी गिनती कर लो और ये कर लो वो कर लो, बट मुझे सबसे अच्छा एक्सप्लेनेशन यही लगता है कि यार आप यहाँ पर लेन ऑफ रूट लिख दो एंड दैट्स अबाउट इट, आपका काम हो जाना है, ठीक है।
अब हमने देखा था कि लूप थ्रू कैसे करना है स्ट्रिंग में, और ये आप लोगों ने किया था लास्ट वाले वीडियो में, और आने वाले वीडियोस में अब हम लोग देखेंगे कि स्ट्रिंग के मेथड्स कौन से हैं। बट मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक क्विक क्विज को सॉल्व करो मेरे लिए, और कमेंट सेक्शन में मत बताना इस बार, इस बार आप लोग मुझे Instagram पे टैग करो इसको, इसका आंसर देकर, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है। आपने करना क्या है, आपने आउटपुट बताना है इस प्रोग्राम को और एक्सप्लेन करना है मुझे, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम लिख रहा हूँ, ठीक है। आपने इसको क्विक क्विक क्यों लिख दिया मैंने, क्विक क्विज। आपने करना क्या है कि और, और चीटिंग मत करना यार, ठीक है, चीटिंग मत करना, चला के मत बताना मुझे output. H A R R Y है, ठीक है। तो अगर मैं प्रिंट करूँगा एन एम को, और यहाँ पर मान लो मैं लिख रहा हूँ माइनस टू से लेकर या माइनस फोर से लेकर माइनस टू तक, तो आपको बताना है कि क्या प्रिंट होगा, ठीक है। क्या आप मुझे बताओगे, आ, ये मुझे बताना है आपको, ठीक है। माइनस फोर से लेकर माइनस टू तक क्या प्रिंट होगा। एंड आई चैलेंज यू कि आप ये जो Instagram पे मुझे टैग करने वाले हो ना अभी अपने फ़ोन से, आप रन करने के बाद नहीं करोगे इसको, ये रन मत करना आप, ये नहीं होना चाहिए कि आपने ये रन कर दिया। इसलिए मैं इसको कमेंट आउट भी कर देता हूँ ताकि आप लोग ये ना कहो कि यार हमने ये रन कर लिया और यहाँ पर आउटपुट आ गया। नहीं आएगा आउटपुट अगर आप लोग का ये कमेंटेड है तो, ठीक है। और उसके बाद आप लोग समझना जो मैंने बताया बिल्कुल वही करना है, और मैं दोबारा नहीं बताऊंगा यहाँ पर अभी आपको कि लेंथ क्या होती है, क्या क्या होता है, आप वीडियो को दोबारा देख सकते हो, बट सही सही जवाब चाहिए मुझे, एंड एंड यही अचीव करना है, सही जवाब आना चाहिए, ठीक है। और अगर आपने एक्सप्लेन भी कर दिया, एक्सप्लेनेशन इज़ ऑप्शनल, आप मुझे आंसर दें, एक्सप्लेनेशन इज़ ऑप्शनल, ठीक है। आप चाहें तो बहुत क्विक एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा काफ़ी दिल से। अगर आपने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको एक्सेस ज़रूर कर लें। और Instagram handle CodeWithHarry ही है, ये भी बताना चाहूँगा आप लोगों को, ठीक है। तो आप CodeWithHarry सर्च कर सकते हो Instagram पर, मैं मिल जाऊँगा आपको। Playlist को एक्सेस ज़रूर करें, या क्लिक करके बुकमार्क करें, या क्लिक करके इसको सेव करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.